सुपरबातम बच्चों क्लाश 10 इस बंदना 12 चैप्टर मरू सौंदरियम मरू सौंदरियम का मतलब होता है बच्चों राजस्तान का सौंदरिय तो इस चैप्टर में हमें हमारे राजस्तान के सौंदरिय के बारे में बताया गया है राजस्तान प्रदेश अश्य पक्षिमान चले प्रस्तास्तमेन थार मरू भूमी राजस्तान के पक्षिम अचल में थार मरू भूमी फैली हुई है राजस्तानिया वयं विशेश्तह अश्य मरू देश शे सोबा इस्पंदनह अक्षिय कोश्यम प्रति अनुरक्ता गोर्वान विंता च इश्मह राजस्तान्य जो राजस्तान है वयम विशेश तह हम राजस्तानी लोग विशेश रूप से अश्य मरुदेश शे सोबा इस्पंदा हमरु प्रदेश की सोबा इस्पंदा अक्षिय कोश का मतलब होता है बच्चों खजाने प्रती अनुरक्ता गोरवान्ता चईश्माह हम राजस्तानी लोग विशेश रूप से इश्मरु देश की सोबा इसपन्दा अक्षिय कोश्क यानि खजाने के प्रती अनुरक्त और गोरवाविंत है न केवलं वयम अपितू मरु महिमा आक्रष्टा देशाटन रुच्य वेदेशीकाह अपी मरु शोंदरिय दर्शनम विचातं स्पांतं लोक्य नेविचातं मन्य मान्य मरु दर्शनम ग्रतवा मान्व ध्यानम मन्यते न केवलं न केवल वयम अपितू हम अपितू मरु महिमा मरु यानि राजस्तान को कहते हैं राजस्तान की महिमा आक्रष्टाह उसकी आक्रषित देशातन में रुचि विदेशी कहा विदेशी जो लोग होते हैं उनके प्रती अपि मरु शोंदरिय महिमारे मरु प्रदेश की शोंदरिय था दर्शन वंचितान वंचित स्वातपन अपनी आँखो से लोचने वर्जिताम आखो से मन्य माना मरु दर्शनम करत्वा आत्मनह द्याना मन्यते अपनी आँखो से वचित मानते हुए मरु प्रदेश करने अपने को धन्य मानते हैं क्या कहते हैं कि ना केवल हम अपितू, मरू यानि रेगिस्तान की महिमा से आकरशित देशाटन में रुची रखने वाले विदेशी लोग भी मरू प्रदेश की सुन्दरता के दर्शन से वंचित, अपनी आखों से वंचित मानते हुए मरू प्रदेश करके अपने को धन्य मानते हैं यानि इस भूमी को देखकर अपने आपको धन्य मानते हैं कौन गिदेशी लोग राजस्तानी भाषा यहा महा कवी स्वर नाम धन्य हां राजस्तानी भाषा मैं महा कवी स्वर नाम धन्य जो उनका नाम है पदमश्री कनहिया लाल सेथिया इया मेव मरू इस्तुवन धर्ती धोरारी इत्यमव गीतम रचेत्वान हमारे जो राजसानी बाशा के जो महा कवी है उनका नाम किया है जो पदमश्री कणहिया लाल सेथ या ने इस धर्ती की इस्तुती करते हुए धर्ती दोरारी तीवो की धर्ती। इस अमर गीत की रचना कीती। आदूनिका हा संस्कृत कव्यो अपीस्व कावे शव मरू भूमी गोर्वा गम कृतवत्त हा आदूनिक संस्क्रत कव्यो ने भी अपने काव्य में मरू भूमी का गोर्वगान किया था प्रस्तुत पाटह कत्ती पईये सरले मरू भूमे श्लोके अपुर्व शौंदर्यश्य यथा वाच्य चिता अक्रशकम च चारू चित्रम प्रस्तुत्ते प्रस्तुत पाटह में कुछ श्लोके श्लोक से मरू भूमे यानि मरू भूमी अपुर्व शौंदर्यश्य का यथा वत चित्रन चित्ताक्रशन यानि चित्राक्रशन और सुन्द चित्र प्रस्तुत किया गया है अब हमारे राजसान मुहमी के बारे में कवी क्या कहता है यहां पढ़ेंगे कवी हमें क्या बतलाना चाता है सरीर विज्ञान विच्च शर्णेन प्रसंसितोयम चरकेश्व चरेन श्नेहार्द भावक सेवश्ट्रिम सुलको अपीनित्यम शरशह शदेशह कवी हमें क्या कहता है सरीर विज्ञान सरीर विज्ञान के विचश्च शरेन यानि विशेशग्य प्रशान्तिको अयम चरकेश्वेण आश्चार्य चरक त्वारा प्रसंसित इश्नेहार्द यहां इश्नेह द्रतादी तता प्रेम के कारण भावेक वेशिष्ट्य भाव से वेशिष्ट्य शुषको अपीनित्य शरशश शदेशह क्या कहते हैं जो हमारी भूमी है जो हमारी मात्र भूमी है वह सरीर और विज्ञान के विशेश्य की आचार्य चरक द्वारा प्रसंसित है ऐसा कहा जाता है कि यह देश मरू देश सुका होते हुए भी इश्नेह से भरपूर है स्वादिश्ट्य तता आनंद मैं है जो भी इस देश में आता है वो इश्नेह पाता है मरू शू वर्णो नहीं यें द्रश्ट किम तेन द्रश्टिम कुह चितह शू द्रश्यम इस्फुटम माराव भ्रांती सुमेरू अंगणा विलाशू कृष्णाशू न तेही म्रज्याहा कवी क्या कहता है हमें मरू सू वर्णा नहीं यें द्रश्ट जो हमारी मरू भूमी है वो सोने जेसा सुन्दर्वन वाली है किम तेन द्रश्टह कुह चितर शू द्रश्यम जिसने नहीं देखा वो कही अच्छा द्रश्य कहां देखा सुमेर जो परवत की चोटिया है जो सीकर है उसके समानी मरुस्तर भूमी में इस पश्ट उसकी सोबना बताई गई है कि लाशू कृष्णाशू नते म्रग्या जैसे परवतों की काली सीलाओं से उनकी सोबा नहीं डूंडी जा सकती है कहने का ताद पर ये कभी हमें क्या कहता है म्रग्या यानि खोजना या ढूंडना योग्या काली कृष्णाशू श्यामाशू यानि काली सुमेरू श्रिंगाह यानि सुमेरू परवत तो कभी हमें क्या कहता है कि यह जो सोने जैसा सुंदर वर्ण वाला यानि रंग वाला मरुस्तल कौन रेगिस्तान जिसने कहीं जिसने नहीं देखा उसने कहीं अच्छा द्रशित कहां देखा जिसने हमारा रेगिस्तान नहीं देखा उसने फिर क्या देखा उसने कुछ भी नहीं देखा यानि इतना भली ये सूका है पर इसकी सोबा इसकी सुंदरता विशाल है जिसने नहीं देखा उसने कहीं अच्छा द्रशित कहां देखा सुमेरु परवत की चोटियों यानि उसके सीकर के समान मरुस्तल में स्पष्ट सोबा देती है मुरस्तल की इस पश्ट सुबा देती है ये चमकती है परवतों की काली सीलाओं में उस सुबा को नहीं डुंडा जा सकता जिस परकार परवत काली सीलाओं से डखा है हम उसकी सुबा उसको पार कर कर ही देख सकते हैं कि वो किस परकार से सुन्दर प्रतीत होता है तरीके से रेगिस्तान की सुन्दरता हम वहां की रेत ये सुखापन से नहीं देख सकते हैं इसलिए कवी हमें ये कहता है कि सोने के समान सुन्दर रंग से युक्त मरुस्तल जिस वैक्तिने नहीं देखा उसने कहीं क्या सुन्दर द्रशिय देखा होगा सुमेरु परवत की सोने के समान चमकने वाली रज के सिखर स्पष्ट ही सोबा देते हैं अतहा इस प्रकार का मनोह द्रश्य पहाडों की काली चटानों में नहीं डूंडना चाहिए अथार्त ऐसा सुन्द द्रश्य परवत्य प्रदेश में उपलग्द नहीं है यह तो सिफ रेगिस्तान में ही है फिर आता है तीसरा रम्य क्वचित सेकत वप्रशानों सुकोमले भाश्वती हेम बढने प्रातह प्रदेशे च सुकम इस्तिताम केशामन चेताशी विकाश्वन्ती रम्य यानि रम्मणिय क्वचित सेकत वप्रशानों सुन्दर कोमल चमकती हुई सुकोमल चमकती भाश्वरी हेम बढने हेम बढना हां प्रातह प्रदेशों च सुकम इस्तिताम कहीं रम्मणिय कोमल चमकती हुई सुन्दर सुन्हरी रंग की बालू के टीला की चोटी पर केशामन चेताशी विकाश्वती रातरी काल में सुक पूर्वग बेठे जिसके मन में विक्षित नहीं होते अथार सबके मन प्रफुलित हो जाते हैं क्या खेता है कवी के कहीं रम्मिय कहीं रम्मणिय कोमल चमकती सुनेरे बालू के टीलों पर प्रातह वर रात को सुक पूर्वग बेठे हुए किन मनुश्य के हर्दे में विक्षित या प्रशन नहीं होते अतार सभी के हर्दे में प्रसंता से खिल जाते हैं